Hello and welcome to the 7th part of the HTML series, इसके अंदर हम CSS पढ़ेंगे, थोड़ा सा मैं इंट्रो दूँगा, कितने टाइप में हम CSS लिख सकते हैं वो बताऊंगा, उसके अलावा मैं बात करने वाला हूँ, लिंक्स के बार में थोड़ा साधा डीटेल में, सबसे पहले CSS के बार में बात करते हैं, जि जो कि है inline CSS, जिसके बार में मैंने बताया था, जैसे कि style attribute का यूज करके उसके अंदर हम CSS लिख सकते हैं, जैसे कि ये color प्रोवाइड कर दिया, background color प्रोवाइड कर दिया, या फिर font की size, font का weight, ये सब जो है, हम provide कर सकते हैं CSS के थ्रूप, ठीक है, और ये specifically है inline CSS, दूसरी type of CSS होती है, internal CSS, ठीक है, internal CSS basically हम यहाँ पर लिखते हैं, head के अंदर style tag बना के, अब यहाँ पर जितनी CSS लिखनी है, लिख दो, let's say मैं p tag का color change करना जाता हूँ, उसके अंदर जो भी text तो उसका color change करना जाता हूँ, तो मैं सीधा p लिख सकता हूँ, और इसके अंदर curly braces के अंद देखते हैं, तो सारे जो भी p tags हैं वहाँ पर, जो color है वो change हो चुका है, okay, tomato से, तो internal CSS ऐसे का हम करती है, जैसे h1 है, for example, h1 है, उसका मिरे को color change करना है, तो h1, उसके अंदर color, और let's say, white, okay, फिर semicolon, and यह हो गया white, okay, तो हम internal CSS ऐसे लिख सकते हैं, external CSS के बार में बात करते हैं तो हम external file बनाते हैं, CSS file, okay, so for example, style.css, कुछ भी नाम रख सकते हो, style.css के मदर कुछ लिखते हैं, for example, इस h2 का color change करना है, ठीक है, इस बार हम h2 का color change करेंगे, तो h2, और color blue, लेकिन change नहीं हुआ, कुछ भी change नहीं हुआ, क्योंकि अभी यह external file है, इसको हमें import भी तो करना प लिंक, rel, और यहां पर style sheet, okay, href, और यहां पर इसका path देना है, तो यह इसी folder में है, तो यहां पर मैं style.css provide कर दूँआ, एक slash के बाद style.css, अब मैं अगर save करके से check करूँ, फिर भी काम नहीं कर रहा है, क्योंकि h2 का color तो यहां पर change हो रखा है, हमें h3 का color change करना था, okay, तो यहां पर h3 कर देता हूँ, save, और यह h3 का color change हो गया, okay, अगर मैं यह line हटा दूँ, यह जो import line है, इसे मैं comment out कर दूँ, अभी के लिए, और save करूँ, तो देखो, कुछ change नहीं हो रहा, क्योंकि वो import नहीं हो रही, right, तो इसको use करने के लिए external css file को हमें उसे import करना पड़ता है, और import करने के लिए हम ऐसे use कर सकते हैं, अगर लेट से कोई folder के अंदर होती, यह file, लेट से css करके एक folder है, और मैंने style.css उस folder के अंदर डाल रखा है, okay, move कर दिया, तो अब मैं इसको कैसे करता, तो मैं css और फिर slash provide करता, व्यसकोड कि यह relative है, अपनी जो current file है उससे, हमारी जो current file है, वो जिस folder के अंदर है, उसका path यहाँ से शुरू होता है, इसके बाद, इसके अंदर एक folder है css, उसके अंदर एक file है style.css, वो हम ऐसे provide करते हैं, ठीक है, तो यह हो गई external style sheet, हम यहाँ पर absolute path भी provide कर सकते हैं, for example bootstrap, एक css file provide करता है, इसका मतलब किया है, मैं बताता हूँ, attention मतलब, तो यह रही इसकी main file, मैं यहाँ पर सीज़ा provide कर सकता हूँ, देखना कैसे change होगा हमारा, जो website है, उसका look, देखो font वगरा change हो गया, ठीक है, तो हम अभी use कर रहे है, bootstrap css, और यह हमने import किया है, इसके absolute link को use करके, तो href में उसका link होता है, और rel बताता है कि यह style sheet है, format क्या है, यह css file है, तो अभी के लिए मैं यह bootstrap वाली हटा रहा हूँ, और इसमें style.css ही use करूँगा, तो इसे save कर दिया, और यह ऐसे आ गई, अब css की दो properties, जो basic properties है, वो भी मैं explain कर रहा हूँ, margin और padding, तो यहाँ एक second मैं पहले zoom in करता हूँ, सबसे छोटी जो heading है, या फिर let's say, यह h3 है, तो h4 को use करते है, और उसके थ्रू मैं margin और padding के बारे में बताऊँगा, तो h4, और margin इसमें डाल रहा हूँ मैं, 200px, तो देखो margin आ गई, 200 की जगा चलो 100 ही कर देते है, for now, तो यह इसमें margin आ गई margin का मतलब पता ही होगा, space आ जाता है उसके बास, अब मैं margin को replace कर रहा हूँ padding से, लेकिन हमें कुछ खास फर्क नहीं नजर आ रहा हूँ, तो अब मैं क्या करूँगा, padding और margin तो सेम ही काम कर रहे है, हमें ऐसा लग रहा है, तो अब मैं क्या करूँगा, padding और margin दोनों डालू उसकी जो size है, जो box है, जिस box में इस element को रखा गया है, उसके बाहर 50 की हमने margin दिये, और उसके अंदर 50 की padding दिये, तो padding होती है उस container के अंदर की spacing, और margin होती है उस container के बाहर की spacing, ठीक है, तो अगर मैं margin 0 कर द Rabbi 0, तो ये चला गया यहांसे, और padding 0 कर दो तो ये भी चला गया, ठीक है तो अभी यह ऐसे दिख रहा है, padding अगर 10 की हो तो padding आगी, margin अगर 20 की हो, तो container के बाहर की spacing बढ़ गई, ठीक है, तो margin और padding में यह difference होता है, ओके तो CSS के लिए अभी इतना ही, अब next है HTML में हमने links पढ़ा था, for example, हमने यह वाला link, जो Wikipedia वाला link है, यह यूज किया था, यहाँ पर एक बात notice की, कि यह जो Wikipedia का page है, वो same tab के अंदर खुल रहा है, अगर हमें इसे दूसरे tab में खोलना हो, तो क्या करेंगे, उसके लिए एक और attribute है इसमें, target, तो अभी by default होता है self, underscore self, और उसकी वजय से क्या हो रहा है, कि यह जो same tab है, इसके अंदर खुल रहा है, लेकिन अगर मैं इसे change कर तू, blank में, underscore blank, and अगर मैं अब इसे click करूँ, कहां गया, यह रहा, तो देखो नए tab में खुल रहा है, तो यह जो दो target की values हैं, इसे याद कर लो, blank और self, self में same tab में खुलता है, blank में अलग tab में खुलता है, तो अभी के लिए इतना ही है, इस वीडियो के अंदर हमने CSS के बार में थोड़ा और पढ़ा, तीन टाइप की CSS, inline, internal और external CSS, हमने दो basic CSS properties पढ़ी, margin और padding, और हमने link से related एक important attribute के बार में पढ़ा जो की है, target, like, subscribe और share कर दो, तब तक के लिए, stay happy, stay safe.